हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं दिलीप कुमार यादव, आप सभी लोगों का optimum education guidance पे स्वागत है। तो आज हम पढ़ेंगे पारिस्थितिकी Ecology. तो दोस्तों, अगर अभी भी आप लोगों ने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लें, ताकि वहां से आप लोगों को इसकी पीडीएफ मिल जाएगी और प्रॉपर वहां से नोटिफिकेशन मिलते रहेगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, क्वेश्चनों की ओर चलते हैं। क्वेश्चन है पहला कि पारिस्थितिकी तंत्र इकोसिस्टम का नाम सबसे पहले किसने दिया? टेंसले, ओडम या लिंडरमैन या कार्ल मोवियस ने? तो सबसे पहले कि पारिस्थितिकी तंत्र है क्या? तो पारिस्थितिकी तंत्र मतलब कि वह तंत्र जो वातावरण के जैवी यानी बायोटिक या एबायोटिक यानी अजैवी सभी कारकों के परस्पर संबंध या प्रतिक्रियाओं को प्रक्रियाओं को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। तो जो ये पारिस्थितिकी तंत्र शब्द है यह किसने दिया था? तो यह दिया था टेंसले ने। ठीक, पूरा नाम है क्या है इनका? एजी टेंसले। तो पारिस्थितिकी तंत्र का वर्ड सबसे पहले शब्द किसने दिया था? एजी टेंसले ने। तो अपना राइट आंसर क्या गया? ए नंबर। अगला क्वेश्चन कि इकोटाइप शब्द किसने प्रस्तावित किया? ओडम, टेरेशन या टेंसले या वार्मिंग? तो टेंसले ने तो पारिस्थितिकी तंत्र दिया था। तो जो इकोटाइप शब्द है, इकोटाइप शब्द किसने प्रस्तावित किया था? तो इकोटाइप किसने दिया? इकोटाइप मतलब होता क्या है कि इकोटाइप मतलब कि अनुवांशिक रूप से भिन्न ऐसी जनसंख्या जो कि किसी विशेष हैबिटेट या पारिस्थितिकी तंत्र में पाई जाती है, इकोटाइप कहलाती है। तो जो इकोटाइप है, तो इकोटाइप शब्द किसने दिया था? तो टेरेशन ने दिया था। तो अपना राइट आंसर इस पे क्या गया? बी नंबर। अगला क्वेश्चन कि समुदाय पारिस्थितिकी अध्ययन है वातावरण के संबंध में समुदाय का या व्यक्तियों का या वातावरण का या जल का? तो समुदाय पारिस्थितिकी अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसके अंतर्गत मतलब कि जो जीवों अथवा पौधों के, यानी मतलब कि जो जीव हैं और पौधे हैं, तो जीवों और पौधों के बीच जो आसपास का वातावरण है उसके बीच जो संबंध बनता है उसको अपन क्या बोलते हैं? संपरिस्थितिकी या अपन समुदाय परिस्थितिकी बोलते हैं। ठीक, या सिंकोलॉजी बोला जाता है। ठीक, तो समुदाय परिस्थितिकी मतलब कि अपने आसपास के वातावरण के साथ संबंध बनाना क्या कहलाता है? समुदाय परिस्थितिकी। ठीक, और जो समुदाय परिस्थितिकी तंत्र है तो इसको सबसे पहले प्रयोग, इस शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? तो सरोइटर।
शरोइटर एवं किर्चनर ने, शरोइटर एवं किर्चनर ने सबसे पहले इस शब्द का प्रयोग किया था। तो जो समुदाय परिस्थितिकी है क्या है कि वातावरण के साथ समुदाय, वातावरण के संबंध में समुदाय। तो अपना राइट आंसर इस पे क्या गया? ए नंबर। अगला क्वेश्चन कि उत्तर पूर्वी भारत में वर्षा प्रचुर वन में किया गया पारिस्थितिकी अध्ययन है, जैविक, समपरिस्थितिकी, स्वपरिस्थितिकी या सांख्यिक। तो देखो उत्तर पूर्वी भारत और वर्षा प्रचुर वन में, तो देखो यानी कि इन दोनों जो अलग-अलग वातावरण में है तो अलग-अलग वातावरण के यानी कि उस पे अध्ययन किया गया। ये क्या क्या किसके अंतर्गत आ जाएगा? समपरिस्थितिकी के अंतर्गत आ जाएगा, सिंकोलॉजी, सिंकोलॉजी के अंतर्गत आ जाएगा। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर। अगला क्वेश्चन कि ओजोन की परत कहाँ उपस्थित रहकर पृथ्वीवासियों को पराबैंगनी किरणों से बचाने का कार्य करती है? तो जो ओजोन है, तो ओजोन हमें कहाँ, किससे बचाती है? पराबैंगनी किरणों से, अल्ट्रावायलेट रेज से। तो कहाँ उपस्थित रहकर? तो यह जीवमंडल में या समताप मंडल में या क्षोभ मंडल में या मध्य मंडल में। तो कहाँ उपस्थित रहती है? तो यह रहती है समताप मंडल में, स्ट्रेटोस्फीयर पे। कहाँ? समताप मंडल में, स्ट्रेटोस्फीयर पे रहकर हमें बचाती है। ठीक, ओजोन को क्या बोल, ओ थ्री इसका फॉर्मूला है। ठीक, और अगर बात करें कि ओजोन की खोज किसने किया था, तो ओजोन की खोज किए थे किसने? चार्ल्स फेब्री और हेनरी बुसन ने। चार्ल्स फेब्री और हेनरी बुसन ने कब किया थे? तो 1913 में इसकी खोज की गई थी। ठीक, तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर। अगला क्वेश्चन कि ओजोन दिवस मनाया जाता है, तो ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? 30 जनवरी को या 21 अप्रैल को या 16 सितंबर को या 25 दिसंबर को। तो ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? ओ थ्री। इसकी खोज किसने की थी? तो चार्ल्स फेब्री और हेनरी बुसन ने किया था। और ओजोन को मापने की इकाई क्या होती है? तो ओजोन को किससे मापा जाता है? तो स्पेक्ट्रोफोटोमीटर या डॉब्सन मीटर से। स्पेक्ट्रोफोटोमीटर या उसी को क्या बोलते हैं? Dobson meter.
डॉब्सन मीटर। और इसकी इकाई क्या होती है? तो इसकी डॉब्सन यूनिट होती है। ओजोन मापने की इकाई तो डॉब्सन इकाई, या उसी को डॉब्सन यूनिट बोलते हैं हम। और एक डॉब्सन यूनिट बराबर कितना होता है? तो एक डॉब्सन यूनिट बराबर होता है कितना? टेन म्यू एम। यानी कि जो गैस की लेयर होती है, परत होती है, कितनी मोटी होती है? एक डॉब्सन यूनिट में दस म्यू एम मोटी होती है, ठीक। और ओजोन दिवस मनाया कब जाता है? तो ओजोन दिवस मनाया जाता है सोलह सितंबर को, ठीक। तो इस पे अपना राइट आंसर सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी की सतह के ऊपर ओजोन परत को नष्ट करने में सहायक रसायन है। तो जो अपनी ओजोन लेयर होती है, तो ओजोन लेयर को कौन नष्ट कर रहा है? कार्बन मोनोऑक्साइड या मरकरी या क्लोरोफ्लोरोकार्बन या सल्फर डाइऑक्साइड। तो कौन नष्ट कर रहा है? तो देखो क्या होता है कि जब यानी कि ये क्लोरोफ्लोरोकार्बन के पे क्या पड़ती हैं? पराबैंगनी किरणें, जो अल्ट्रावायलेट रेज आती हैं, तो ये क्या, कहाँ आती हैं? जब क्लोरोफ्लोरोकार्बन पे पड़ती है। तो क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन है सी एफ सी, ये किसमें किसमें टूट जाता है? या क्लोरीन में, फ्लोरीन में और क्लोरीन, फ्लोरीन और ये कार्बन में टूट जाता है, ठीक। तो जब क्या हुआ, ये ये क्लोरीन, फ्लोरीन और कार्बन में टूट गया, तो जो क्लोरीन है, तो क्लोरीन के अणु क्या करते हैं कि ओजोन के अणु के साथ मिल ए, मिल जाते हैं और क्या कर देता है, जो क्लोरीन होता है वह ओजोन के अणुओं को विखंडित कर देता है, तोड़ देता है, जिससे क्या होती है कि ओजोन की जो परत होती है वह कैसे होने लगी, क्षतिग्रस्त होने लगती है, नष्ट होने लगती है। तो ओजोन की परत को कौन नष्ट करता है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन नष्ट करता है। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर कि वातावरण संरक्षण पर प्रथम वर्ल्ड अर्थ समिट किस देश में हुई थी? भारत, ब्राजील, स्पेन या पेरू? तो कहाँ मनाया गया था जो पृथ्वी शिखर सम्मेलन? पृथ्वी शिखर सम्मेलन, तो पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ मनाया गया था? तो यह मनाया गया था, कब मनाया गया था? उन्नीस सौ बानवे में, रियो डी रियो डी जनेरियो, कहाँ? ब्राजील में।
तो अपना ना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर। ठीक, और किसके लिए मनाया गया था? तो ये पर्यावरण जो विकास था, तो पर्यावरण विकास हेतु जो कार्यक्रम चलाए जाएंगे, तो यानी कि उसके उस पे इसको रखा गया था। ठीक, तो इस पे एक नाम दिया गया था, तो इसको क्या नाम दिया गया था? एजेंडा 21, एजेंडा 21 या 21। ठीक, तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? बी नंबर। अगला क्वेश्चन कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की अनुपस्थिति से पृथ्वी होगी थार मरुस्थल जितनी गर्म, या चंद्रमा जितनी ठंड, या वर्षावन जितनी हरित, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो अगर यदि हमारे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की क्या हो जाए, अनुपस्थिति हो जाए, यानी खत्म हो जाए, तो क्या होगा अपना वायुमंडल? तो देखो जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है कैसी होती है? गर्म ग्रह होती है, यानी गर्म गैस होती है, सॉरी। तो गर्म होने की वजह से अगर कार्बन डाइऑक्साइड ही खत्म हो जाएगी तो क्या हो जाएगा? यानी अपनी पृथ्वी जो है वह पूरी कैसी हो जाएगी? ठंडी हो जाएगी, मतलब कि जो चंद्रमा की जितनी ठंडी हो जाएगी। ठीक, तो इस पे अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर। अगला क्वेश्चन, मानवीय पर्यावरण पर प्रथम संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन स्टॉकहोम में किस वर्ष में हुआ था? 1972, 1986, 1992 या 2000 में। तो जो मानवीय पर्यावरण संरक्षण है वह सबसे पहले यानी कि संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन स्टॉकहोम, तो स्टॉकहोम में जो हुआ था वह किस वर्ष में हुआ था? तो स्टॉकहोम है कहाँ? तो यह है स्वीडन में, स्वीडन के स्टॉकहोम में हुआ था। और कब हुआ था? तो 1972 पे। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर। अगला क्वेश्चन कि विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून, 21 सितंबर, 1 अक्टूबर या 10 दिसंबर। तो जो विश्व पर्यावरण दिवस है कब मनाया जाता है? तो लगभग लगभग ये तो सभी लोग को मालूम होगा कि यह 5 जून को मनाया जाता है। लेकिन ये बताइए कि पहला विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? तो जो पहला विश्व पर्यावरण दिवस है कब मनाया गया था? तो 5 जून 1974 को मनाया गया था। तो विश्व पर्यावरण दिवस क्यों मनाया जाता है? तो इसमें क्या है कि पर्यावरण की सुरक्षा एवं संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए मनाया जाता है। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? ए नंबर। अगला क्वेश्चन कि भारत में कितने जीव मंडल संरक्षित क्षेत्र हैं? 12, 13, 14 या 18। तो अपने भारत में कितने बायोस्फीयर रिजर्व वो हैं?
तो कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं? तो हैं अठारह। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? D number. अगला क्वेश्चन कि हरित गृह प्रभाव संबंधित है वैश्वीकरण हरे शैवालों से या वैश्वीकरण ताप होने से या हरे पादपों के उगाने से या घरों में सब्जियों के उगाने से। तो जो हरित गृह प्रभाव या इसी को क्या बोलते हैं? ग्रीन हाउस प्रभाव, ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो जो ग्रीन हाउस इफेक्ट है यह किससे संबंधित होता है? तो यह होता है वैश्वीकरण ताप होने से, मतलब ग्लोबल वार्मिंग से, ग्लोबल वार्मिंग। अब ये ग्रीन हाउस प्रभाव होता क्या है? तो देखो समझो कि क्या होता है कि सबसे पहले क्या आई, जो सूर्य की ऊष्मा आती है, ठीक। तो सूर्य की ऊष्मा कैसी रहती है? गर्म रहती है। तो जब सूर्य की ऊष्मा हमारी पृथ्वी पे आती है तो पृथ्वी भी गर्म हो जाती है। लेकिन जब क्या होता है कि कुछ समय बाद देखे होगे कि अपनी पृथ्वी क्या होने लगती है, ठंडी होने लगती है। तो जब ठंडी होने लगती है तो क्या होती है कि मतलब कि जो ऊष्मा होती है वह बाहर निकलने लगती है। तो ये कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, मीथेन ये क्या करती हैं कि जो ऊष्मा विसरित हो रही है, बाहर निकल रही है, तो ये क्या करती हैं, उसी ऊष्मा को अवशोषित कर लेती हैं और अवशोषित करके पुनः धरातल में ले आती हैं, पुनः पृथ्वी पे ले आती हैं। और जब ये वही ऊष्मा पुनः पृथ्वी पे आएगी तो क्या होगी कि एकत्रित हो जाएगी और यानी कि ताप में वृद्धि होने लगी, जिसे अपन क्या कहते हैं, उसी को अपन वैश्वीकरण ताप बोलते हैं, ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, ग्लोबल वार्मिंग या ग्रीन हाउस प्रभाव कहा जाता है, ठीक। तो क्या करती, तो हरित गृह प्रभाव किससे संबंधित है? ग्लोबल वार्मिंग से। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? B number. समझ में आ गया ग्रीन हाउस प्रभाव क्या है कि जो सूर्य से हमें ऊष्मा मिलती है तो ऊष्मा मिलने से हमारी पृथ्वी गर्म हो जाती है, लेकिन कुछ समय के पश्चात क्या होता है कि पृथ्वी जैसे जैसे ठंड होने लगेगी, मतलब कि ऊष्मा विस्तृत होती है, बाहर निकलती है, ऊपर की ओर जाती है। तो जो कार्बन डाइऑक्साइड है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन है और मीथेन है, ये क्या करती है, उसी ऊष्मा को अवशोषित करेंगी और अवशोषित करके पुनः धरातल में ले आती हैं। तो जब पुनः धरातल में ले आएंगी तो क्या होगा कि वहां ऊष्मा एकत्रित हो जाएगी, तो ऊष्मा एकत्रित होगी तो जिससे ताप में वृद्धि होगी, हाई टेम्परेचर होगा, और उसी हाई टेम्परेचर को ही क्या कहते हैं अपन, ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, ग्रीन हाउस प्रभाव कहते हैं, ठीक। अगला है कि निम्न में से कौन सी गैस ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करती है? CO2 carbon dioxide, SO2 sulphur dioxide, NO2 nitrous nitrogen oxide या कि O3 ozone. तो ग्रीन हाउस प्रभाव कौन उत्पन्न करती है? तो कार्बन डाइऑक्साइड CO2। तो अपना राइट आंसर क्या आ गया? ए नंबर।
अगला क्वेश्चन कि मिनीमेटा महामारी जिसमें कई लोगों की जान गई का कारण है वातावरण में एसओ2 का रिसाव या जल में H, H G C L, mercury chloride या ध्वनि प्रदूषण या मृदा प्रदूषण। तो जो मिनीमेटा बीमारी होती है, तो मिनीमेटा बीमारी किसकी वजह से होती है? तो वह एक जल प्रदूषण, और कैसा जल प्रदूषण? जिस जल प्रदूषण में क्या हो, यानी कि मरकरी मिली हुई हो। तो जल में H C, H G C L, mercuric chloride, ठीक। तो क्या हुआ था देखो, ये सबसे पहले कहाँ देखा गया था? तो जापान में, यानी कि जो फैक्ट्रियां होती, जो मरकरी की फैक्ट्रियां होती हैं, तो यानी कि पानी के साथ क्या होता है कि, अ, मरकरी भी आती है। तो पानी के साथ मरकरी का आना, यानी कि पानी के जल के साथ मरकरी का आना, तो यह क्या हुआ था कि जापान में एक समुद्र में छोड़ दिया गया था उसी पानी को, तो वहां की मछलियों को हो गया था क्या, मिनीमाटा रोग, और फिर वही मछलियों को जापानी लोग खाए थे, तो इसके कारण यानी कि उन व्यक्तियों को भी हो गया था। तो इससे क्या होता है कि उनकी जो मांसपेशियां वो कमजोर पड़ जाती हैं, उनमें अंधापन आने लगता है और अंत में क्या होती है कि मृत्यु होने लगती है। तो सबसे पहले बीमारी कहाँ देखी गई थी? तो जापान में, ठीक। और जो मिनीमाटा होती है किससे? मरकरी से संबंधित होती है, तो जल में एच जी सी एल। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर। अगला क्वेश्चन कि हरे पौधे होते हैं स्वपोषी, परपोषी, मृतपोषी या परजीवी। तो जो हरे पौधे होते हैं वह कैसे होते हैं? स्वपोषी होते हैं। और स्वपोषी कहलाता क्या है? तो वे, ऐ-, ऐसे जीव जो क्या करते हैं, सूर्य के प्रकाश से, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में रासायनिक अभिक्रियाओं के द्वारा क्या करते हैं, अपने भोजन का निर्माण करते हैं। वे क्या कहलाते हैं? स्वपोषी कहलाते हैं। यानी अपने भोजन का निर्माण वो खुद से स्वयं करते हैं, वो स्वपोषी कहलाते हैं। जैसे हरे पेड़ पौधे हो गए, शैवाल हो गए, पादप प्लवक हो गया, ये सभी क्या हैं? स्वपोषी हैं। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादक की श्रेणी में आता है? पादप, पादप प्लवक, नीम या ये सभी। तो उत्पादक, प्रोड्यूसर, तो उत्पादक की श्रेणी में कौन आएगा कि मतलब कि जो अपना भोजन खुद से स्वयं बनाते हैं, यानी कि सूर्य के प्रकाश से अपना भोजन स्वयं स्वयं बनाते हैं। तो यानी पादप पेड़ पौधे आएंगे, पादप प्लवक तो फाइटोप्लैंक्टन ये भी आएगा, नीम ये भी एक पादप ही है, तो मतलब इसका आंसर क्या जाएगा? डी नंबर, ये सभी। ठीक। अगला क्वेश्चन।
कि इकोसिस्टम में प्रमुख ऊर्जा का स्रोत होता है सूरज की रोशनी, ग्लूकोज, प्रोटीन या एटीपी। तो इकोसिस्टम में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या होता है? सूरज की रोशनी, क्योंकि सूर्य के रोशनी के द्वारा ही क्या करते हैं, भोजन का निर्माण किया जाता है। ठीक, क्योंकि जो अगर सूर्य की रोशनी ही नहीं आएगी तो पेड़ पौधे अपना भोजन का निर्माण नहीं करेंगे। अगर पेड़ पौधे अपना भोजन का निर्माण नहीं करेंगे जिससे उनमें ग्रो अप नहीं होगा तो फिर वो भोजन हमें नहीं प्राप्त होगा। तो क्या है, तो यानी कि सबसे मुख्य ऊर्जा का स्रोत क्या है? सूर्य की रोशनी। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए नंबर। अगला क्वेश्चन कि गहरे समुद्रिक पानी में ऊर्जा का मुख्य स्रोत हो सकता है सूर्य का प्रकाश, हाइड्रोथर्मल वेंट या जल विद्युत या जीवाश्म। तो गहरे समुद्रिक पानी में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या होता है? तो होता है वहां क्या, हाइड्रोथर्मल वेंट होता है। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर। क्योंकि क्या होता है कि देखो अपन तो यानी कि जो बाहरी होते हैं तो बाहर ऊपर क्या मिलता है, सूर्य का प्रकाश मिलता है, तो जिसके द्वारा अपन यानी कि भोजन का निर्माण कर लेते हैं। लेकिन जल के अंदर क्या होता है कि जल में जो जलीय पौधे होते हैं तो उनको तो प्रॉपर यानी कि प्रॉपर रूप से रोशनी नहीं मिल पाती है, तो वो क्या करते हैं, और उनको भी अगर जल के अंदर भी जो है उनको भी अपना जीवन चलाना है, उनमें भी मेटाबॉलिक रिएक्शन होती है, मेटाबॉलिक प्रोसेस होती हैं, तो उसके लिए वे क्या करते हैं कि जो हाइड्रोथर्मल वेंट होता है, ठीक, तो उसके द्वारा अपना भोजन का निर्माण करते हैं। ठीक, और हाइड्रोथर्मल वेंट के माध्यम से कैसा भोजन अ, मिलता है, तो यानी कि वो कीमोसिंथेटिक प्रक्रिया के द्वारा भोजन बनाते हैं। कौन सी प्रक्रिया? कीमो सिंथेटिक प्रक्रिया के द्वारा। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? बी नंबर। अगला क्वेश्चन कि खाद्य श्रृंखला में पोषक स्तर दर्शाते हैं क्रियात्मक स्तर को या निके को या ऊर्जा स्तर को या एक जाति के कार्य को। तो जो फूड चैन होती है, तो फूड चैन में जो पोषक का स्तर होता है, लेवल होता है, वो किसको दर्शाते हैं? तो अपन एनर्जी लेवल से ही दर्शाते हैं, ऊर्जा स्तर से। कि सबसे पहले जैसे पेड़ पौधे आ गए, फिर जंतु आ गए, फिर यानी कि पहले उत्पादक, फिर शाकाहारी, फिर मांसाहारी, फिर सर्वाहारी, मतलब उनके ऊर्जा का स्तर के आधार से। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी नंबर। अगला क्वेश्चन कि ऊर्जा का पिरामिड होता है सदैव प्रतिलोमित, सदैव ऊर्ध्वाधर, कभी प्रतिलोमित कभी ऊर्ध्वाधर या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जो ऊर्जा का पिरामिड होता है, जो एनर्जी का पिरामिड होता है, वह कैसा होता है? तो यानी कि देखो अभी ऊर्जा का स्तर बताए थे हम कि सदैव कैसा रहता है, यानी कि सबसे पहले उत्पादक, फिर उपभोक्ता, फिर उसके बाद अपघटक। तो सबसे यानी एक ही लाइन पे यानी कि सदैव ऊर्ध्वाधर होता है, सदैव सीधा होता है हमेशा। तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? बी नंबर। अगला क्वेश्चन कि खाद्य श्रृंखला द्वारा ऊर्जा का प्रवाह सदैव होता है, चक्रीय, अचक्रीय या अर्धचक्रीय या इनमें से कोई नहीं। तो जो फूड चैन होती है, तो फूड चैन में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वह कैसा होगा? चक्रीय होगा या अचक्रीय? देखो यानी कि जो फूड चैन होती है, फूड चैन यानी एक के बाद खत्म हो जाती है, तो इसमें जो ऊर्जा का प्रवाह होगा वह कैसा होता? अचक्रीय होता है। ठीक, तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? सी नंबर। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं कल आ, इसी के दूसरे पार्ट पे, क्योंकि इसके अभी और भी कई क्वेश्चन हैं जिनको हम कल सॉल्व करेंगे। तो जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।